नमस्ते आप सभी को SBT सास बहू के तड़का में आप सभी का स्वागत है। तो आपने देखा है कि मूंग दाल का बहुत ही स्वादिष्ट चीला है। ये डोसा से कम नहीं है। देखिए, टमाटर की चटनी है और टमाटर सॉस है। तो एक कटोरी मूंग दाल है और एक कटोरी चावल है। दोनों को एक से डेढ़ घंटा पहले भिगा दी थी मैं। आप बराबर मात्रा में रख सकते हैं या फिर दो मूंग दाल तो एक चावल रख सकते हैं आप अपने कटोरी या कप के माप से। तो ये चैनल में फर्स्ट आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। और देखिए, ये स्टफिंग का बनाने का पूरा सामग्री है। ये मूंग दाल है, एक डेढ़ घंटा पहले ही भिगा ली थी। हरी छिलके वाली मूंग की दाल है जो बहुत ही स्वादिष्ट बनता है, एकदम क्रिस्पी चीला। इसको मिक्सी में एक साथ पीस लेना है। तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, फर्स्ट टाइम आया है तो सब्सक्राइब कीजिए और लास्ट तक ज़रूर देखिए, तभी आपको मूंग दाल की चीला कैसे बनती है पता चलेगी। ये देखिए, एक बार में इतना पीस चुका है। अब इसमें थोड़ी सी पानी डाल के और अच्छे से चिकना पीसूँगी मैं इसको, क्योंकि चावल के नाम से क्रिस्पी बनेगी, इसे अभी और पीसूँगी। तो इसका बैटर जो है इस तरह से तैयार करना है। मूंग दाल, हरी मूंग की दाल में, और स्वादानुसार नमक डालना है। कम ही डालना, बहुत ज़्यादा नहीं, क्योंकि मसाला जो रहेगा स्टफिंग वाला उसमें तो नमक रहेगा ही। तो देखिए कितने अच्छे से पीस चुका है। ये छः से सात चीला बनेंगे इसमें। बहुत ही स्वादिष्ट और टेस्टी है। तो ये मेरा तावा अच्छा गर्म हो गया है। फिर इसको एकदम कम आंच में करूँगी। चारों तरफ ब्रश की सहायता से आप तेल या घी आपको जो पसंद हो लगा लो, और इस तरह से उसमें पानी छिड़कना है ताकि तापक्रम सही रहे तवे का। एकदम गर्म नहीं होना चाहिए, ठंडी ही रहे, हल्का इतना गर्म कि हाथ से हम उसको टच कर सकें। और ज़्यादा गर्म है तो बंद कर दें और ठंडी होने का इंतज़ार करना है, नहीं तो जैसे ये बन रहा है, ये चम्मच है उसमें चिपक जाता है। तो बहुत ही आसान तरीका है, बहुत अच्छे से बनता है। मैं एक हाथ से वीडियो बना रही हूँ, ये पूरे तवे में फैल के अच्छे से बन जाता है।
देखिए कितने अच्छे से बन गया। चम्मच में एक भी नहीं चिम, चिपका है। तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर कीजिए। इसका घोल फिर से आपको दिखाती हूँ। चावल और हरी छिलके वाली मूंग की दाल है। तो इतने अच्छे से बन गया है। और ऊपर में भी थोड़ी सी तेल लगा लेना। <laughs> ज़ोर से करने से ब्रश का आराम से करना है। देखिए, एक भी नहीं चिपका है। आप एकदम फाइन भी बना सकते हैं पतला। तो देखिए कितना जालीदार मूंग दाल का चीला बन चुका है। तो अच्छे से फिर से आपको दिखा रही हूँ कि आप अच्छे से इस तरह से पानी हर बार बनाने के बाद छिड़कना है। तवा का जो तापक्रम है एकदम सही रखना है, इतना कि हम उसको हाथ से टच कर सके। केवल गुनगुना ही रखना है, तवा गरम नहीं रखना है। अच्छे से फैलाना है चारों तरफ़। एक बार बना के ज़रूर खाइए, बहुत ही क्रिस्पी और स्वादिष्ट है। आपको इसमें मसाला कैसे बनाते हैं ये भी दिखाएँगे और टमाटर की चटनी बनाना भी। तो हमारे इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए और एक एक चीज़ दिखाते हैं आप लोगों को। तो जिस तरह हम शादी ब्याह में प्लेट लेकर खड़े रहते हैं मूंग दाल की चीला खाने के लिए, डोसा खाने के लिए, उससे भी बेटर आप घर में अच्छे से बना के बनाइए, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। ये देखिए कितना बड़ा और अच्छे से बन गया है, एकदम क्रिस्पी मूंग दाल का चीला है। चावल डालने से और भी क्रिस्पी बनता है। गर्मा गर्म खाइए, बच्चों को टिफ़िन में दीजिए, बहुत पसंद आती है ये। तो बस सावधानी ये रखना है कि तवा गरम नहीं रखना है। एक बार गरम ज़्यादा लग रहा है तो बंद कर दीजिए और तवा उतना ही गरम रहे जितना कि आप हाथ से टच करें तो उसमें ज़्यादा जले ना हाथ, बस उतना ही रखना है, तभी आपका अच्छा बनेगा। देखिए कितना अच्छे से बन चुका है, मैं आपको अभी दिखाती हूँ। ये देखिए बाहर से भी और अंदर से भी कितना अच्छे से गया है, बिल्कुल क्रिस्पी बना हुआ है, करारी चीला। आप खाने से आप फील करेंगे कि आप डोसा खा रहे हैं।
तो मेरा दिखाने का एक ही कारण है कि आप जितने बार बनाएँ तो इस तरह से पानी छिड़क कर और तवे का तापक्रम में ध्यान रखना है, जिससे कि आपका चीला अच्छे से अच्छे बनेगा। तो हरी मूंग दाल और चावल का ये चीला है, जो एक से डेढ़ घंटा पहले पानी से धोकर मैं रख ली थी। अब ये स्टफिंग के लिए मसाला बना रही हूँ, जिसमें पत्ता गोभी है और ये शिमला मिर्च है, और उसी में हरी मिर्च भी काटी हूँ। ये देखिए, ये सब्जी को ओवर कुक नहीं करना है, थोड़ी करंची रहनी चाहिए तभी टेस्ट आता है इसका। ये पाँच से छः मिनट भी नहीं लगते ये सब्जी मसाला तैयार करने में। आप गाजर भी डाल सकते हैं, मटर भी डाल सकते हैं, आपके पास जो उपलब्ध हो। ये टमाटर है, टमाटर का बीज निकाल लेना है ताकि उसमें ज़्यादा पानी ना रहे। हल्दी, ये लाल मिर्च है, कश्मीरी लाल मिर्च। स्वादानुसार नमक डालना है। चम्मच से अच्छे से मिला लेना है। आपको जितना मसाला चाहिए उस क्वांटिटी से आप मसाला तैयार करना। मैं छः छः से सात चीला के लिए मैं ये मसाला तैयार की हूँ। अब इसमें टमाटर भी डाल देना है। ओवर कुक नहीं करना है, हमारा जो सब्जी है मसाला का वो करंची होना चाहिए। तो हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, पसंद आए तो शेयर कीजिए। धनिया पत्ती भी है। अब ये दो आलू उबाल के रखी थी, उसको डालना है और सबको अच्छी तरह से चम्मच की सहायता से मिला लेना है। बहुत ही टेस्टी लगता है हरी मूंग दाल का चीला। मसाले वाली स्टफिंग करके खाइए, बहुत टेस्टी लगता है। ये बहुत ही हेल्दी और स्वादिष्ट नाश्ता है। आपको हल्का फुल्का भूख लगे तो इस तरह बना के खाइए। दो चीला खाने में ही पेट भर जाएगी और बहुत मज़ा भी आएगा। गरम मसाला हमारा तैयार हो गया है।
धनिया पत्ती ऊपर से डालना है। देखिए कितना सुंदर दिख रहा है मसाला सब्जी का, ये पूरी तैयार है। मूंग दाल का चीला है जो बहुत ही स्वादिष्ट है, बहुत ही करारी बनती है। आपको कई बार बना के दिखा दी, एक बार फिर से दिखाती हूँ तो आप खुद देख सकते हैं कितना क्रिस्पी दिख रहा है और एकदम पतला बना हुआ है। हमारी रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी, इसीलिए एक एक चीज़ दिखाते हैं आपको। ये मसाला जो सब्जियों का बनाए थे तो आप पूरे इसमें फैला सकते हैं। बिल्कुल शादी पार्टी वाली ही बनी हुई है। आप एक बार घर में बना कर खाइए तो आप खुद बोलेंगे कि हाँ। और ये ठंडी का दिन है तो और भी मज़ा आता है ये सब खाने में। तो आप इस तरह से मोड़ कर बिल्कुल तो स्टफिंग वाली ये मूंग दाल की चीला है, छिलके वाली हरी मूंग दाल की चीला बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। तो कितना अच्छा दिख रहा है, खाने में भी बहुत टेस्टी है। तो आपको बार बार दिखाने का एक ही मकसद रहता है कि आपको समझ में आ जाए कि देखिए इस तरह से अच्छे से चीला बन गया है। मसाला, आप मसाला की मात्रा आप जितना पसंद करते उतना आप डाल सकते हैं। तो हमारे SBT सास बहू के तड़का के तरफ से आप सभी का धन्यवाद जो आप हमारे चैनल को देखते हैं। देखिए कितना अच्छा दिख रहा है। ये हेल्दी नाश्ता है। अगर खाना बनाने का मन नहीं है शाम को तो इस तरह से आप स्टफिंग वाला चीला खाइए। अब ये टमाटर की चटनी है, पीस के आपको बताती हूँ। दो दो टमाटर, दो हरी मिर्च और दो लहसुन और धनिया पत्ती। ये बहुत ही टेस्टी लगता है इसमें खाने में। देखिए तो हमारा चटनी भी पीस कर तैयार है और गर्मा गर्म देखिए कितना क्रिस्पी है। तो बस इसका एक ही ध्यान रखना है कि तवा एक बार गर्म होने के बाद आप या तवा को बंद कर दें या उसको ठंडी होने दें और हर बार बनाने से पहले आप पानी का छींटा लगाएँ और उसको कपड़े की सहायता से अच्छे से तवा को पोंछ कर फिर बनाएँ चीला।
और मसाला लगाकर सबको गर्मा गर्म सर्व करें, जो खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। आप पार्टी में भी, छोटा पार्टी अगर घर में दे रहे हैं तो इस तरह से आप चीला बनाकर खिलाइए। बच्चों को भी बहुत पसंद आता है। टमाटर सॉस में, मीठी इमली की चटनी में बना के दीजिए। देखिए कितना अच्छा दिख रहा है। इस तरह से खोल के भी आपको दिखाए हैं कि ये बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट हरी मूंग दाल की चीला है। तो थैंक यू सो मच आप सभी को।